परफेक्ट medu vada कैसे बनाते हैं आज हम इस वीडियो में देखते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए क्योंकि बहुत सारे टिप्स है जो आपके वड़ा को एकदम परफेक्ट बनाएगा। तो बिना देर किए जल्दी से शुरू करते हैं आज का रेसिपी। urad dal ka vada या medu vada या uddina vada बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक बाउल में सबसे पहले दो कप उड़द दाल ले रही हूँ। अगर आप पहले कभी उड़द दाल के पापड़ बनाए तो आपको अंदाज़ा रहा होगा कि उड़द दाल में कितना स्टार्च कंटेंट होती है। निकालने, इसे निकालने के लिए तो हमें दो से तीन बार इसको अच्छे से धो के लेना है। हर बार पानी चेंज करके धोना है ताकि मैक्सिमम इसका स्टार्च निकल जाए यहाँ पे। और इसके बाद यहाँ पे मैं तीन बार धो के ले चुकी हूँ। अब इसमें हम लोग पानी भर के ओवरनाइट सोक करने रख देंगे या फिर आप चार से पाँच घंटा रख दीजिए। अब नेक्स्ट डे सुबह में देखिए, अब नेक्स्ट डे सुबह हम इसका पानी बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे, इसको हम निकालेंगे क्योंकि इसमें भी स्टार्च है। ये पानी गलती से भी आप यूज़ ना करें। इसको निकाल के हम फिर से फ्रेश पानी में धो के फिर इसको छान लेंगे। हमें पानी बिल्कुल नहीं चाहिए इसको पीसने के लिए। अब सारा पानी निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सर जार में हमारा जो उड़द दाल है उसको लेंगे। तो मैं सिर्फ यहाँ पे याद रखें थोड़े थोड़े बैचेस में ही, छोटा बैचेस में ही इसको पीसे, सारा एक साथ मत भरिए क्योंकि बिना पानी के हम लोग पीस रहे तो मिक्सी जल्दी घूमेगा नहीं। अब एक राउंड ऐसे ही बिना पानी के हल्का सा घुमा लेंगे। अब हमें इसमें एकदम थोड़ा ही पानी ऐड करिए जिससे मिक्सी बस घूम सके। अब मिक्सी करने के बाद कुछ ऐसा लग रहा है। इसको हम क्या करेंगे, एक बहुत एक बड़ा सा बाउल में इसको निकालूंगी। बचे हुए उड़द दाल को भी मैं वापस मिक्सर में डाल के फिर से पीस लेंगे। अब हमारे वड़ा को क्रिस्पी बनाने के लिए या तो आप एक या दो टीस्पून चावल भी इसमें भिगो सकते हैं या फिर तलने से पहले गरम तेल डाल सकते हैं या फिर चावल का आटा मिला सकते हैं। अब इस बार मैं इसमें ऐड कर रही हूँ काली मिर्च, या तो आप बाद में कूट के डाल सकते हैं या फिर पीसते टाइम ही डाल सकते हैं। पूरे दो कप उड़द दाल में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ सिर्फ दो टीस्पून चावल का आटा, मतलब एकदम ना के बराबर ही हमें लेना है, जिससे हमारी जो वड़ा है वो एकदम क्रिस्प बनेंगे बाहर से। अगर चावल का आटा ज़्यादा हो गया तो आपका उड़द दाल जो है वो सॉफ्ट बिल्कुल नहीं बनेगा। अब इन सबको हम मिक्सी में पीस लेंगे, जैसे पहले बताई थी वैसे थोड़े पानी से।
उसको भी पीसने के बाद उसी बाउल में हम निकाल लेते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई धनिया और कड़ी पत्ता, दोनों एक साथ डाल रही हूँ। फिर इसमें ऐड करेंगे नमक और या तो आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं काट के, हम लोग ऑलरेडी काली मिर्च डाल चुके हैं तो मैं वो स्किप कर रही हूँ। इसमें आप फ्रेश कोकोनट भी छोटे छोटे काट के डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है। बैटर को हम यहाँ पे करेंगे मिक्स। अब हमारा बैटर परफेक्टली बना है कि नहीं कैसे चेक करें। एक छोटा सा कटोरी में पानी लीजिए और उसमें स्पून या हाथ को थोड़ा सा गीला करके थोड़ा सा आटा लेके उसमें छोड़िए। अगर आटा इजीली फ्लोट हो रही है तो इसका मतलब हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। अगर हमारा बैटर लाइट होती है तो इसका मतलब तेल ज़्यादा अब्जॉर्ब नहीं करेगा। अगर आपका बैटर थोड़ा थिक है या फिर कंसिस्टेंसी ठीक नहीं तो बहुत सारा तेल अब्जॉर्ब करेगा। जैसे हमारी बैटर बन जाती है हम इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं, पर आप इसको डायरेक्टली भी बना सकते हैं। मैं आधा घंटा छोड़ी थी, उसके बाद थोड़ा बहुत फर्मेंट होने के बाद हमारा जो बैटर है और भी थोड़ा लाइट हो जाएगी। अब चलिए हम लोग वड़ा तलना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में ऑलरेडी मैंने गर, तेल गरम करने रखी थी। अब हम वड़ा बनाना शुरू करते हैं। हाथ को पहले कटोरी में पानी लीजिए हमेशा, उसमें एक बार डिप करिए हाथ को, फिर थोड़ा सा आटा हाथ में लीजिए, फिर अपने उंगलियों पे ही थोड़ा सा ऐसे ऐसे घुमाइए, ऊपर नीचे करिए। एक गोल सा जब बन जाएगा उसमें फिर अपना जो थंब है उससे एक होल जैसा बना के धीरे से तेल के ऊपर छोड़िए। एकदम ऊपर से ना डालें, एकदम धीरे से डालें। और डालते टाइम जब आप वड़ा इसमें डाल रहे हैं तब सिम को हमेशा गैस को सिम पे रखिए। और जैसे हमारा एक दो तीन वड़ा डालेगा तो इसका जो फ्लेम है उसको हम बढ़ा देंगे। इसको मीडियम फ्लेम में इसको हम तलेंगे। अब इसको और क्रिस्पी करने के लिए आप वैसे भी कर सकते हैं, नहीं तो आप बीच में जब हाफ डन होता है तब आप निकालिए, फिर एक मिनट के बाद फिर से डालिए, तब ज़्यादा क्रिस्पी और कलर भी एकदम परफेक्टली आती है। आप चाहो तो वैसे कर सकते हैं, पर अभी मैं डायरेक्टली वैसे ही दिखा रही हूँ। कभी-कभी आप देख सकते हैं फुलते थोड़ा सा बबल जैसा आया रहता है, वो इसलिए क्योंकि आप पलटने में देर कर दी उसको।
अब देखिए हमारा परफेक्टली बन के तैयार हो रहा है वड़ा। अगर वड़ा के साथ सांभर का रेसिपी चाहिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, ऊपर आई बटन में भी आपको मिल जाएगी, या फिर एंड ऑफ द वीडियो भी आपको मिल जाएगी। वो भी ज़रूर ट्राई कीजिए इसके साथ। अब मैं इन सबको निकाल देती हूँ एक एक करके। इसको आप गर्मा गर्म सांभर और चटनी के साथ परोसिए। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड है तो शेयर करिए, कमेंट करिए। अगर चैनल में नए हैं तो फिर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. और एक एक्साइटिंग रेसिपी के साथ मैं फिर मिलती हूँ।